नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Harshit Choubey और आज हम बात करेंगे लखनऊ सुपर जायंट्स और आरसीबी के बीच जो मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। पूरी प्लेइंग इलेवन डिस्कस करेंगे, हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल में हम डिस्कशन करने वाले हैं। किस प्लेयर के चलने के चांसेस हैं, कौन सा प्लेयर रॉक करने वाला है, किन कम सिलेक्शन वाले परसेंट कम सिलेक्शन परसेंटेज वाले प्लेयर्स को हमें ट्राई करना है, सब कुछ आपको वीडियो में मिलेगा। साथ ही साथ मैं बता देता हूँ, लास्ट में मैं एक अपनी टीम भी क्रिएट करके बताऊंगा। और आपने देखा होगा भाई, काफ़ी सारे लोग हमारे वीडियोस से एक बढ़िया GL team बना रहे हैं और बढ़िया स्मॉल लीग में भी विनिंग्स कर रहे हैं। तो अगर आपको भी विनिंग्स करना है, अच्छी टीम बनाना है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। राहुल की टीम के बीच मैच है और Virat Kohli की टीम के बीच मैच है। बता देता हूँ, राहुल एक टाइम पे Virat Kohli की टीम का ही पार्ट थे, वहाँ पे भी ओपनिंग करते थे, काफ़ी अच्छा करते थे। अब दूसरी टीम उनकी है, हालांकि लास्ट ईयर भी लखनऊ में ही थे राहुल, उसके पहले आरसीबी में आप उनको देख सकते थे। तो आज के मैच में क्या हो सकता है, पिच रिपोर्ट क्या कहने वाली है, कितना स्कोर आपको बनता हुआ नजर आएगा, सब कुछ हम वीडियो में देखने वाले हैं। उसके पहले भाई बता देता हूँ यार, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के बड़े सारे फायदे हैं। क्या फ़ायदे हैं? फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलती है पूरी प्लेइंग इलेवन के साथ। साथ ही साथ मैं बता देता हूँ, कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेस भी आपको मैं यहाँ पे प्रोवाइड करता हूँ पूरे ग्यारह प्लेयर्स के साथ। अगर मैच में कोई प्लेयर नहीं खेलता है या कोई ऐसा प्लेयर आ जाता है जिसकी अभी तक न्यूज़ नहीं है, उसके अकॉर्डिंग भी न्यूज़ मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा और साथ ही साथ आपको फाइनल टीम भी टेलीग्राम पे देखने को मिल जाएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। नीचे खोलोगे, नीचे जो डिस्क्रिप्शन होता है वहाँ पे सिंपली टैप कर देना, CricBrain Telegram नाम से एक आपको टेलीग्राम दिख जाएगा, उस पर ज्वाइन करना है। या तो आप कमेंट सेक्शन ओपन करेंगे, पहला कमेंट ही आपको देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ से टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। उसके अलावा दोस्तों हम मैच के बारे में बात करेंगे। पहले बता देता हूँ BalleBaazi ऐप के बारे में। भाई कमाल का ऐप है। क्यों कमाल का ऐप है? क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पे यार बहुत सारे तरीके हैं पैसा कमाने के, सिर्फ एक तरीका नहीं है, बहुत सारे तरीके हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप हंड्रेड से वन लाख के बीच डिपॉजिट करते हैं तो आपको थ्री परसेंट रियल कैश देखने को मिलने वाला है। उसका यूज़ आप कॉन्टेस्ट में भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर ग्रैंड लीग के बारे में बात करें, थर्टी नाइन रुपीज़ में फाइव लाख, भाई इतना सस्ता कॉन्टेस्ट आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा। प्लस यहाँ पे देख सकते हो up to hundred percent bonus use हो रहा है। अगर आपके पास बोनस पड़ा है तो आप पूरा बोनस यूज़ कर सकते हो और ग्रैंड लीग फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ पच्चीस टीम लगा सकते हो, पच्चीस टीम आप किसी दूसरे ऐप में नहीं लगा सकते। तो अच्छा खासा फायदा आपको होने वाला है, फायदा उठाओ, BalleBaazi पे खेलो। यहाँ पे देख रहे हो टेन परसेंट बोनस और अच्छे अच्छे कॉन्टेस्ट में, बड़े बड़े कॉन्टेस्ट में आपका अच्छा खासा बोनस यूज़ होता है। बाकी ऐप्स के बारे में अगर बात करें तो वो बोलते हैं बोनस यूज़ होता है, लेकिन कुछ नहीं होता है, होता भी है तो दो तीन परसेंट होता है। यहाँ पे आप देख रहे हो इसमें हंड्रेड परसेंट हो रहा है, इसमें टेन परसेंट हो रहा है। तो BalleBaazi को चेक कर लेना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अब हम बढ़ते हैं मैच की तरफ। दोस्तों पिच रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे। आपको पता है यार, यहाँ पे एक बार फिर से आरसीबी के होम ग्राउंड में ये मैच खेला जाने वाला है। लास्ट मैच जो यहाँ पे खेला गया था मुंबई और आरसीबी के बीच था और आरसीबी ने उसको ईजिली चेस कर लिया था। मुंबई ने एक सौ सत्तर के आसपास स्कोर बनाया था। तो पिच रिपोर्ट क्या कह रही है? पिच रिपोर्ट भाई फिलहाल यह कह रही है कि यार बैटर्स को एक बार फिर से हेल्प रहेगी और seamers will play an important role. Seamers होंगे जो डेथ ओवर्स डालेंगे वो आपको विकेट्स लेते हुए नजर आएंगे। स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा यहाँ पे कुछ सपोर्ट नहीं है, बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं मिलेगी। तो सीमर्स को अपनी टीम में ट्राई करना, साथ ही साथ जो टॉप बैट्समैन है जिनका फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है उनको हम अपनी टीम में ट्राई करेंगे। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे भाई टीम न्यूज़ के बारे में अगर हम बात करें तो लखनऊ से रीस टोपली जो कि फर्स्ट मैच खेले हुए थे, वहाँ पे उन्होंने विकेट भी निकाले थे, टूर्नामेंट से बाहर हो गए, रूल्ड आउट हो गए, उनकी जगह वेन पार्नेल को मौका मिला है और मेरे हिसाब से शायद आपको प्लेइंग 11 में भी होते हुए नजर आए, क्योंकि वेन पार्नेल काफ़ी अच्छे लेफ्ट आर्मर है, लेफ्ट आर्म बॉलर है, पावर प्ले में भी बॉलिंग कर सकते हैं, डेथ ओवर भी डाल सकते हैं। हालांकि लास्ट मैच में विली ने काफ़ी अच्छा किया है, तो देखना होगा वेन पार्नेल को अगर खिलाती है आरसीबी तो किसकी जगह खिलाएगी। वहीं हम दोस्तों लखनऊ के बारे में बात करें, क्विंटन डिकॉक एक बार फिर से फिट हो गए, लास्ट मैच में भी आ गए थे, लेकिन काइल मेयर्स का फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है। क्विंटन डिकॉक भी ओपनिंग करते हैं, काइल मेयर्स भी ओपनिंग करते हैं, इसलिए यहाँ पे मौका थोड़ा सा नहीं मिल पाया क्विंटन डिकॉक को। आज मेरे हिसाब से क्विंटन डिकॉक को मौका मिलना चाहिए। स्टोइनिस आपके जो बैट्समैन हैं, आप उनसे बॉलिंग नहीं करा रहे हैं और उनका फॉर्म बैटिंग से बिल्कुल भी अच्छा नहीं चल रहा है, तो आप क्विंटन डिकॉक को मौका दे सकते हैं। क्विंटन डिकॉक आपको तगड़ी बैटिंग करके दे सकते हैं, रिसेंटली भी इन्होंने काफ़ी अच्छा किया है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं वेन्यू स्टैट्स के बारे में। इस वेन्यू पे क्या हुआ है, किसने कितने रन बनाए और कौन सी टीम जीती है। अगर हम बात करें 116 मैचेस खेले गए, 52 मैचेस टीम बैट फर्स्ट ने जीते हैं, और अगर हम बात करें तो 62 मैचेस टीम बैट सेकंड ने जीते हैं, तो सेकंड बैटिंग वाली टीम यहाँ पे चेस कर लेती है। लास्ट मैच में भी आपने देखा आरसीबी और मुंबई के बीच मैच था, इजीली आरसीबी ने चेस कर लिया। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 164 के आसपास है, लेकिन मेरे हिसाब से ये स्कोर आपको बढ़ा हुआ नजर आने वाला है, काफ़ी बड़ा आपको स्कोर यहाँ पे देखने को मिल सकता है। हाईएस्ट 263 आरसीबी ने किया, लोएस्ट भी आरसीबी ने किया 82। अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं रिसेंटली प्लेड मैचेस की। फर्स्ट मैच मैंने आपको बताया था, जो मुंबई का फर्स्ट मैच था इस साल, उन्होंने आरसीबी के साथ खेला था चिन्ना स्वामी स्टेडियम में। वहां पे मुंबई ने 171 बनाए थे और आरसीबी ने 172 बना लिए थे, इजीली चेस कर लिया था, 8 विकेट से मैच जीते थे। पेसर्स ने ज़्यादा विकेट निकाले थे, पेसर्स को थोड़ा सा हेल्प मिलने वाली है। उसके पहले 175 बने, 175 चेज हो गए, आरसीबी ने चेज कर लिया, पेसर्स के फिर से विकेट देख सकते हो। उसके पहले बात करें आरसीबी ने 202 बनाए और पंजाब उसको चेज नहीं कर पाई और पेसर्स ने फिर से विकेट्स निकाले। तो हर मैच में एक बात कॉमन है, पेसर्स को विकेट्स निकालने पड़ेंगे और पेसर्स को विकेट मिलेंगे, थोड़ा सा हेल्प भी मिलेगी। और दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ पेसर्स को ही क्यों विकेट मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा बाउंस भी होने वाला है, थोड़ा सा मूवमेंट भी देखने को मिलेगा शुरुआती ओवर में, और साथ ही साथ आपने ये देखा होगा कि डेथ ओवर भी पेसर्स करते हैं, तो पेसर्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं डेथ ओवर्स में, वहाँ पे भी विकेट्स निकाल के ले जा सकते हैं। अब हम दोस्तों आगे बढ़ते हैं और हेड टू हेड के बारे में बात कर लेते हैं। लास्ट ईयर दो हेड टू हेड मैचेस खेले गए थे आरसीबी और लखनऊ के बीच। आपको पता है लखनऊ लास्ट ईयर ही लास्ट ईयर ही IPL में आई है। दोनों मैचेस आरसीबी ने जीते थे। हालांकि टूर्नामेंट लखनऊ का ज़्यादा अच्छा था, लेकिन यहाँ पे आरसीबी ने दोनों मैच हराए हुए थे। Virat Kohli ने 25 रन बनाए थे, आरसीबी ने 207 बनाए थे, लखनऊ चेस नहीं कर पाई थी। आरसीबी ने 181 बनाए थे और लखनऊ फिर से चेस नहीं कर पाई थी। दोनों ही पारियों में लखनऊ ने सेकेंड बैटिंग की है लेकिन चेज नहीं कर पाई है। आज क्या हो सकता है उसके बारे में भी बात करेंगे। अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं प्लेइंग इलेवन के बारे में। प्लेइंग इलेवन में क्या हो सकता है, कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है। भाई आरसीबी के साथ साइड से du Plessis, Virat Kohli, Glenn Maxwell, Bracewell, Shahbaz Ahmed, Dinesh Karthik, David Willey, Harshal Patel, Akashdeep, Karn Sharma और मोहम्मद सिराज आपको देखने को मिलने वाले हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन से हैं भाई? यहाँ से Virat Kohli एक बार फिर से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आरसीबी का होम ग्राउंड है। यहाँ पे विराट से अच्छा एवरेज आपको किसी का देखने को नहीं मिलेगा। लगभग हर मैच में ही 50 मार देते हैं। आप एवरेज भी देखेंगे इस वेन्यू पर 44 के अराउंड कुछ एवरेज इनका है। ग्लेन मैक्सवेल, भाई ग्लेन मैक्सवेल का फॉर्म उतना खास नहीं चल रहा है, बॉलिंग से बैटिंग से ज़्यादा मौका अभी तक तो उतना मौका नहीं मिला है। आज के मैच में कुछ अच्छा कर सकते हैं। ब्रेसवेल आज के मैच में इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ मैं बता देता हूँ करण शर्मा भाई कमाल का बॉलर है, लेकिन लोग थोड़ा सा इग्नोर कर रहे हैं आज के मैच में। डिफरेंट पिक हो सकता है, कमाल के स्पिनर है। डेविड विली एक बार फिर से इंपॉर्टेंट होंगे, तो ये चार प्लेयर आपको आरसीबी के ट्राई करना है। अब रिसेंट फॉर्म के बारे में बात कर लेते हैं। ड्यू प्लेसेस दिस वेन्यू पे देख सकते हो पांच मैचेस में 65 इनका एवरेज भी बहुत ही तगड़ा है इस वेन्यू पे। बैंगलोर के लास्ट ईयर से कैप्टन बने, बैंगलोर में कमाल करते हैं। और ओवरऑल एवरेज भी देखोगे 34 का है और रिसेंटली प्लेड मैचेस देख लो 73 23। ये बंदा भी फेल नहीं होता है, ऐसे टी ट्वेंटी में भी कमाल करके आ रहा है। यहाँ पे भी ताबड़तोड़ इनिंग्स खेल रहे हैं। एक बार फिर से ड्यू प्लेसेस से ज़्यादा एक्सपेक्ट कर सकते हो कि बड़ी पारी खेल के दे। Virat Kohli भाई इक्यासी मैचेस खेले हैं, 39 का एवरेज है इतने सारे मैचेस खेलने के बाद इस वेन्यू पे। 36 का एवरेज टोटल है और रन्स भी देख सकते हो 82 लास्ट मैच में 21 बनाए। एक बार फिर से Virat Kohli की हाई परफॉर्मेंस आने के चांसेस हैं। यहाँ पे दोस्तों Virat Kohli आपको मेरे हिसाब से 30 प्लस रन तो डेफिनेटली करके देंगे, कैप्टन की बढ़िया चॉइस है। मैक्सवेल के बारे में बात करें, इस वेन्यू पे चार विकेट निकाले हैं, आठ का एवरेज है और ओवरऑल अगर बात करें 25 का एवरेज है। विकेट थोड़े से कम निकाले हैं। विकेट दोस्तों मैक्सवेल को उतने ज़्यादा नहीं मिलते हैं, कई बार एक आधा विकेट मिल जाता है अगर रेगुलर बॉलिंग कर रहे हैं, अदरवाइज विकेट से उम्मीद मत रखना। बॉलिंग उतनी अच्छी नहीं है, बैटिंग से कमाल कर सकते हैं क्योंकि हाई स्कोरिंग मैच होने वाला है, तो ग्लेन मैक्सवेल के बल्ले से कुछ रन आ सकते हैं। लास्ट के दो मैच फेल हुए, डिफरेंट कैप्टन सोच रहे हो, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। मैं ब्रेसवेल के बारे में बात करें, भाई कमाल का प्लेयर है, ज़्यादा मैचेस नहीं खेले हैं लेकिन हर मैच में एक विकेट पक्का ले जाते हैं और बैटिंग आती तो कुछ रन्स भी कर जाते हैं। आपने देखा है न्यूजीलैंड के लिए भी काफ़ी सारे मैचेस फिनिश किए। यहाँ पे ब्रेसवेल आज के मैच में ये भी थोड़े से मुझे इंपॉर्टेंट नजर आ रहा है। शहबाज अहमद के बारे में बात करें, भाई मौका थोड़ा सा कम मिलता है, हालांकि लास्ट मैच में बॉलिंग कराई थी, विकेट नहीं निकाला, उसके पहले बैटिंग नहीं आई, तो मौका थोड़ा सा कम है, इसलिए हम ट्राई नहीं कर रहे। ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। दिनेश कार्तिक बैटिंग ऑर्डर नीचे है और इस साल उतना फॉर्म भी देखने को नहीं मिला है जो लास्ट ईयर उन्होंने आरसीबी के लिए किया था, तो फिलहाल तो टीम में नहीं है। डेविड बिली पहला मैच खेल रहे थे लास्ट, मैं पहला मैच खेला और काफ़ी बढ़िया इन्होंने दो विकेट निकाले, बीस रन भी बना दिए थे। तो डेविड विली आज के मैच में फिर से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर्षल पटेल फर्स्ट बॉलिंग आती है तो डेथ ओवर्स डालेंगे, वहाँ पे विकेट ले जाएंगे। हर्षल पटेल को फर्स्ट बॉलिंग में ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज दूसरे प्लेयर के साथ भी जा सकते हो। आकाशदीप भाई उतना अच्छा नहीं किया है, सात मैचेस में से छः विकेट निकाले हैं, एक एक विकेट निकाला है मुंबई वाले मैच में, लास्ट मैच में भी कोई विकेट नहीं निकाला है। करण शर्मा, इनके बारे में भाई मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, कमाल का प्लेयर है, सिक्सटी थ्री विकेट्स निकाले हैं, लास्ट के दोनों मैचेस में दो दो विकेट निकाल के ले गए। आज एक बार फिर से विकेट्स इनके खाते में होने वाले, एक से दो विकेट फिर से ले जाएंगे। मोहम्मद सिराज, भाई मोहम्मद सिराज का फॉर्म बिल्कुल भी नहीं चल रहा है, पिटाई अलग हो रही है और फॉर्म भी नहीं चल रहा है। दीपक चहर का भी यही मैंने आपसे बताया था कि भाई बिल्कुल भी फॉर्म नहीं चल रहा है, विकेट भी नहीं मिल रहा है जिस हिसाब के ये बॉलर है, और रन्स भी काफ़ी ज़्यादा खा रहे हैं। तो मोहम्मद सिराज का क्या करना है, फर्स्ट बॉलिंग में ले लेना, क्योंकि एक आधा डेथ ओवर डालेंगे शुरुआत में, थोड़ा मूवमेंट भी मिलेगा तो विकेट ले जा सकते हैं। सेकंड बॉलिंग में दूसरे प्लेयर्स के साथ जा सकते हो। बाकी किसी प्लेयर को अगर मौका मिलता है तो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड हो जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं सेकंड टीम के बारे में, लखनऊ सुपर जायंट्स के प्लेयर्स के परफॉर्मेंस के बारे में बात कर लेते हैं। लखनऊ की अगर पॉसिबल इलेवन के बारे में बात करें तो भाई क्लियरली देख सकते हो केएल राहुल के साथ काइल मेयर्स अच्छा कर रहे हैं, ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। Deepak Hooda, Krunal Pandya, Marcus Stoinis, Nicholas Pooran, Ayush Badoni, Mark Wood. हालांकि मार्क वुड दोस्तों लास्ट मैच नहीं खेले थे, आज के मैच में देखते हैं क्या खेलते हुए नजर आएंगे या नहीं। जयदेव उनादकत, रवि बिश्नोई इनकी प्लेइंग इलेवन पूरा करते हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर बता देता हूँ भाई, राहुल एक बार फिर से इंपॉर्टेंट है। विराट के सामने राहुल के रन्स आते हैं क्योंकि विराट उस टाइम पे टीम के कैप्टन थे, विराट के लिए खेलते थे, आरसीबी के लिए केएल राहुल वहाँ पे रन्स करते थे, यहाँ पे भी रन्स करने के पूरे चांसेस हैं। केएल राहुल के बल्ले से आज एक बार फिर से रन्स आ रहे हैं। इसके अलावा इंपॉर्टेंट प्लेयर बात करें तो भाई काइल मेयर्स भी एक बार फिर से इंपॉर्टेंट है। पावर प्ले में ही इतना कुछ कर जाते हैं कि उसके बाद अगर आउट भी हो जाए तो भी बीस तीस से तो ऊपर आपको रन्स देखने को मिलेंगे। ताबड़तोड़ शॉट खेलते हैं, साथ ही साथ एक से दो ओवर डालने को मिलते हैं, कई बार पहला ओवर भी लेके आते हैं तो एक बार फिर से इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। साथ ही साथ मैं बता दूं भाई रवि बिश्नोई यार कमाल का बॉलर है, हर मैच में एक दो विकेट इनके भी पक्का है। कृणाल पांड्या बैटिंग का मौका मिल रहा है, उसके पहले वाले दो मैचेस में फ्लॉप हुए थे, लास्ट वाले मैच में कमाल का करके आ रहे हैं, तीन विकेट भी निकाल दिए, कुछ रन्स भी बना दिए। बैटिंग का मौका जरूर है आज के मैच में एक बार फिर से कर सकते हैं। लास्ट मैच में भी मैंने आपसे बोला था डिफरेंशियल पिक के रूप में ले सकते हो। अब दोस्तों रिसेंटली फॉर्म के बारे में बात करें, केएल राहुल लास्ट 47 का एवरेज है, Virat Kohli से भी बेहतर एवरेज है। हालांकि इन्होंने मैचेस थोड़े कम खेले, विराट के 250 से ऊपर मैचेस हो चुके हैं। यहाँ पे लास्ट के दो मैचेस देख लो, 20 run, 35 run, average point फिर भी दिला रहे हैं, लेकिन जो 50 पेंडिंग है वो 50 आज आ सकती है। मुझे लग रहा है आज राहुल 50 प्लस स्कोर बना सकते हैं। काइल मेयर्स ताबड़तोड़ शुरुआत करते हैं, दोनों मैचेस में ठीक ठाक परफॉर्मेंस रही है, आज एक बार फिर से चांसेस हैं। दीपक हुड्डा के बारे में बात करें, भाई फॉर्म बिल्कुल नहीं चल रहा है, लेकिन प्लेयर कमाल का है, मौका पूरा है, फर्स्ट बैटिंग में भी मौका मिल जाता है, सेकंड बैटिंग में भी मिल जाता है। लास्ट मैच में बॉलिंग का भी मौका मिला, विकेट नहीं निकाल पाए। आज क्या करना है, फर्स्ट बैटिंग अगर आ रही है तो दीपक हुड्डा के साथ डिफरेंशियल पिक अगर ट्राई करना चाह रहे हो तो दीपक हुड्डा को ट्राई कर लेना। कृणाल पांड्या को दोस्तों टीम में रख सकते हो क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों अब मिलने वाली है। बैटिंग तो तीनों मैचेस में मिली है, बॉलिंग लास्ट के मैच में अच्छी की है, उसके पहले मिली थी, उसके पहले नहीं मिली थी। मार्कस स्टोइनिस यार बिल्कुल भी फॉर्म नहीं चल रहा है, टीम बॉलिंग भी नहीं दे रही है और बैटिंग से भी कुछ कमाल नहीं किया है, तो मार्कस स्टोइनिस फिलहाल हमारी टीम में नहीं रहेंगे। इसके अलावा निकोलस पूरन भाई कमाल का प्लेयर है, विकेट कीपर सेक्शन में अगर डिकॉक नहीं होते हैं तो पूरन के साथ हम जाएंगे। पूरन यार जब भी बैटिंग का मौका मिला है अच्छा किया है। फर्स्ट मैच में 36, 32, 11 रन हर मैच में ठीक ठाक स्कोर करके दिया है। आज के मैच में फिर से उम्मीद है कि अच्छा स्कोर करके देंगे। आयुष बदोनी के पास ज़्यादा मौका नहीं है, मार्क वुड का खेलना कंफर्म नहीं, अगर खेलते हैं तो डेफिनेटली टीम में रहेंगे। यश ठाकुर अच्छा नहीं किया, जयदेव उनादकत ने भी अच्छा नहीं किया है, डिफरेंशियल पिक के रूप में ले सकते हो। इसके अलावा रवि बिश्नोई का फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है, रवि बिश्नोई डेफिनेटली हमारी टीम में होंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर किसी प्लेयर को मौका मिलता है तो टेलीग्राम पे आपको प्रोवाइड हो जाएगा, तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। अब हम दोस्तों बात करें प्लेयर बैटल के बारे में, प्लेयर बैटल किसने किसको आउट किया है। Virat Kohli आवेश खान के सामने दो बार आउट हुए, फैफ डु प्लेसिस ने भी को भी एक एक बार इन्हें आउट किया है। दिनेश कार्तिक कृणाल पांड्या के सामने दो बार आउट हुए, मैक्सवेल को पांच बार कृणाल पांड्या ने आउट किया, पांच बार अमित मिश्रा ने आउट किया है। तो मैक्सवेल के सामने डेफिनेटली कृणाल पांड्या देखने को मिलेंगे और हो सकता है एक आध बार फिर से मैक्सवेल को कृणाल पांड्या ले जाएं। शहबाज अहमद रवि बिश्नोई ने आउट किया है, लोमरोर को आउट किया है रवि बिश्नोई ने। नेक्स्ट स्लाइड के बारे में बात करें, केएल राहुल हर्षल पटेल के सामने थोड़ा सा फंसते हुए नजर आए। क्विंटन डिकॉक को सिराज ने टपकाया हुआ है दो बार, तो आज के मैच में भी हो सकता है अगर क्विंटन डिकॉक खेले तो सिराज यहाँ से ओपनिंग करेंगे बॉलिंग से और वहाँ से क्विंटन डिकॉक ओपनिंग करेंगे और आउट करने के चांसेस हैं। स्टोइनिस को आउट किया है हर्षल पटेल ने, निकोलस पूरन को आउट किया हसरंगा ने दो बार जो कि अवेलेबल नहीं है। कृणाल पांड्या को मोहम्मद सिराज ने आउट किया है। ये दोस्तों प्लेयर बैटल हो गई। अब हम चलते हैं उस वाले सेक्शन की तरफ जहां पे मैं आपको टीम क्रिएट करके बताने वाला हूं। उसके पहले बता देता हूं ग्रैंड लीग में किसे कैप्टन कर रहा है, किसे वाइस कैप्टन कर रहा है, कौन से लो सिलेक्शन वाले परसेंटेज वाले प्लेयर हैं जिनको हम ट्राई करके बढ़िया अमाउंट विन कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे captain vice captain grand league में किसे करना है और किसके चांसेस ज़्यादा हैं। यहाँ पे पहली बात मैं आपको सेफ कैप्टन बता देता हूँ, Virat Kohli के साथ मोस्टली लोग मिल जाएंगे, ड्यूप्लेसिस के साथ मिल जाएंगे, काइल मेयर्स के साथ भी आपको काफ़ी सारे लोग मिल जाएंगे। डिफरेंट कैप्टन किसको कर सकते हो जिसके चांसेस आज ज़्यादा हैं, केएल राहुल। भाई केएल राहुल की अभी तक एक परफॉर्मेंस पेंडिंग है जिसमें वो 50 से 60 रन करके देंगे, 35 बनाए, 20 बनाए और एक मैच में शायद जीरो भी बनाए। तो आज के मैच में केएल राहुल पे थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो, हालांकि ग्रैंड लीग में आपको डिफरेंट ही ट्राई करना होता है, केएल राहुल के साथ जा सकते हो। साथ ही साथ मैक्सवेल, भाई मैक्सवेल की भी अभी तक वैसी इनिंग नहीं आई है, ट्राई कर रहे हैं, जल्दी आउट हो जा रहे हैं। आज मुझे लग रहा है अगर चिन्ना स्वामी में मैच है, रन स्कोर होते हुए नजर आएंगे, मैक्सवेल के बल्ले से बड़ी इनिंग देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ ब्रेसवेल भाई एक विकेट तो हर मैच में निकाल रहे हैं, बैटिंग नहीं कर पा रहे हैं अभी तक, बैटिंग उतनी इंप्रेसिव नहीं की है। आज के मैच में लग रहा है अगर ब्रेसवेल की बैटिंग आ जाती है तो आपको 30, 40 या 50 प्लस भी करके दे सकते हैं। तीनों ही डिफरेंट प्लेयर हैं, तीनों को कैप्टन एक एक टीम में एटलीस्ट अगर ट्राई करोगे तो टीम आपकी काफ़ी ज़्यादा ऊपर जाने वाली है। इसके अलावा बता देता हूँ, लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर्स जो आपको बिग रिवॉर्ड देंगे, जिनको कोई नहीं ट्राई कर रहा है, अगर आप ट्राई कर लो स्मॉल लीग में भी और अगर ग्रैंड लीग में भी कर लो तो फिर भाई कमाल की आप विनिंग्स कर सकते हो। दीपक हुड्डा सारे लोग इग्नोर करना है। लास्ट मैच में कृणाल पांड्या का बोला था सारे लोग अब इग्नोर करना चालू कर देंगे क्योंकि दो मैचेस खराब हुए। कृणाल पांड्या ने फोड़ के दिया। उसके पहले लास्ट जो चेन्नई और मुंबई वाला मैच था उसमें बोला था जडेजा अब इग्नोर हो रहा है, 40 से 50% लोग सिर्फ ले रहे हैं। आज के मैच में जडेजा फोड़ने वाला है और आपको पता है 3 विकेट्स निकाल के उन्होंने दिए। तो जो लो सिलेक्शन वाले प्लेयर्स होते हैं उनको आपको एक आध किसी को टीम में ले सकते हो, साथ ही साथ ग्रैंड लीग में भी इनको ट्राई कर सकते हो डिफरेंशियल के रूप में। बहुत कम लोगों के पास आपको ये देखने को मिलने वाले हैं। <clears throat> मार्कस स्टोइनिस और करण शर्मा, ये तीन जो प्लेयर हैं ये भाई बिग रिवॉर्ड दिला सकते हैं अगर आप इनको ट्राई करो, क्योंकि सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है, ओपोनेंट्स के पास ये नहीं मिलेंगे। आप ट्राई करोगे एक तरफा विन कर जाओगे स्मॉल लीग में भी ग्रैंड लीग में, तो इनको ट्राई कर लेना। अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं, टीम देखेंगे। उसके पहले बता देता हूँ भाई BalleBaazi ऐप के बारे में। यहाँ पे आप प्रेडिक्टर भी खेल सकते हैं। प्रेडिक्टर क्या होता है, सिर्फ आपको हाँ और ना में जवाब दे, जवाब देना है। अगर आप अपने दोस्त को भी हाँ और ना में जवाब देते हैं, कई बार अपना ओपिनियन देते हैं, यहाँ पे भी सिंपली आपको अपना ओपिनियन देता है देना है कि बैंगलोर मैच जीतेगी कि नहीं। अगर आपको लग रहा है हाँ बैंगलोर जीत जाएगी तो सिंपली यस पे टैप कर सकते हो और अच्छी खासी बिड लगा के अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। कैसे बिड लगानी है वो भी ऐप ओपन करके बताऊंगा। साथ ही साथ बता देता हूँ भाई फैंटेसी वॉर चल रहा है। यहाँ पे फैंटेसी वॉर क्या होता है, यहाँ पे <clears throat> आपका फेवरेट इन्फ्लुएंसर मान लीजिए यहाँ पे CricBrain लिखा हुआ है और साथ ही साथ एक ओपोनेंट जो दूसरा इन्फ्लुएंसर होगा उसकी टीम, आप कुछ भी यहाँ पे ए एज्यूम कर लीजिए, कुछ भी हो सकता है, उसके बीच वॉर होगा। आपको किसी एक की टीम को सिलेक्ट करना है। अगर आप मेरे यूज़र हैं, आपको लग रहा है मेरी टीम बेहतरीन जाएगी तो आप ए को सिलेक्ट करके बिड लगा सकते हैं। अगर आप सामने वाले के तो बी को लगा सकते हो। जो जीतेगा उसके यूज़र्स भी जीत जाएंगे, जिस भी टीम के ज़्यादा पॉइंट होंगे। तो भाई काफ़ी ज़्यादा इनोवेटिव ये आइडिया है, काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो जल्दी जाओ BalleBaazi को डाउनलोड कर लो, काफ़ी कुछ अच्छा हमें देखने को मिलने वाला है। साथ ही साथ बता देता हूँ यार, यहाँ पे अगर खेलते हो तो आपको कॉइन्स भी मिलते हैं, बीबी कॉइन्स आपको मिलते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। जितने ज़्यादा कॉइन्स उतने ज़्यादा आप रिवॉर्ड्स को अनलॉक कर सकते हो, स्टोर से परचेस कर सकते हो। अगर आपके 130 इतने पॉइंट्स हो जाते हैं तो आप फिर वन प्लस के लिए क्लेम कर सकते हो, आपको मिल जाएगा। तो भाई BalleBaazi पर बहुत सारे तरीके पैसे कमाने के हैं, तो BalleBaazi को डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब हम बढ़ते हैं आगे और देख लेते हैं टीम क्या होने वाली है। चलिए दोस्तों टीम के बारे में बात करेंगे, उसके पहले बता देता हूँ यार टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। बार बार इसलिए मैं बोलता हूँ क्योंकि भाई जो टीम मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ सेम टीम से मैं खेलता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं डिफरेंट टीम लगाता हूँ आपको डिफरेंट देता हूँ। सेम टीम के साथ आपको भी टेलीग्राम पे मिल जाती है। लास्ट मैच में देख रहे हो एक तरफा आग लगाई हुई है। क्यों आग लगाई है? हेटमायर हमारे पास था, बटलर हमारा कैप्टन था, वार्नर हमारा वाइस कैप्टन था, अश्विन भी ट्राई किया था, अश्विन भी हमारी टीम में था, लोगों की टीम में होल्डर था। लास्ट मैच में कमाल की विनिंग्स हुई है, यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी मैं शेयर कर देता हूँ। साथ ही साथ वीडियो का नोटिफिकेशन या शेयर करना हो या आपको वीडियो का पता नहीं चला है तो टेलीग्राम पे मैं लिंक डाल देता हूँ, वीडियो वहाँ से भी देख सकते हो।
तो भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, आज भी फाइनल टीम मिलने वाली है और ऐसी टीम मिलेगी जो आपकी विनिंग्स करा के देगी, बहुत बढ़िया आपकी विनिंग्स होने वाली है। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। अब हम दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं क्या मैंने स्मॉली की टीम बना के रखी है। कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने बता दिए, डिफरेंट प्लेयर मैंने बता दिए, तो आप उन्हीं प्लेयर को ट्राई करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से पूरन मेरी टीम में होंगे, डिकॉक को ट्राई करना है कि नहीं करना है। अगर डिकॉक अवेलेबल होते हैं तो फिर कोई भी आपके मन में डाउट नहीं होना चाहिए, डिकॉक कमाल का प्लेयर है। हालांकि पहला मैच खेलना है तो थोड़ा सा रिस्क होगा, इसलिए कैप्टन वाइस कैप्टन मत करना। अगर खेलते भी हैं तो टीम में जरूर डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो, डिकॉक आपको बढ़िया करके दे सकते हैं। अगर यहाँ पे दोस्तों डिफरेंट कैप्टन सोच रहे हो ग्रैंड लीग के लिए, डिकॉक खेलते हैं ग्रैंड लीग में एक आध टीम में ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग में फिर भी मत करना, रिस्की रहेंगे। पहला मैच है, कैसा खेलेंगे अभी उतना ज़्यादा भरोसा हम नहीं दिखा सकते। बैटिंग सेक्शन से बात करें, Virat Kohli, राहुल और ड्यू प्लेसिस डेफिनेटली तीनों हमारी टीम में होने वाले हैं। डिफरेंट सोच रहे हो तो भाई यहाँ पे एक बॉलर को ड्रॉप करके हुड्डा के साथ भी जा सकते हो। हुड्डा के चांसेस मुझे आज के मैच में काफ़ी ज़्यादा लग रहे हैं। दो मैचेस लगातार खराब रहे हैं, दो से तीन मैचेस खराब रहे। आज बॉलिंग का भी मौका मिल रहा है, अगर बॉलिंग का मौका मिलता है तो एक आधा विकेट ले सकते हैं, बैटिंग से भी कमाल कर सकते हैं। लास्ट मैच कृणाल पांड्या का दिन था, आज हो सकता है हुड्डा का दिन हो, बैटिंग से फिफ्टी आ जाए, बॉलिंग से भी एक आधा विकेट लेके दे दें, तो हुड्डा को भी ट्राई कर सकते हो अगर थोड़ा सा रिस्क लेना चाह रहे हो। अदरवाइज यहाँ पे फिलहाल तो ड्यूप्लेसिस के साथ ही जा रहे हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, मैक्सवेल के साथ हम डेफिनेटली जाएंगे, ब्रेसवेल को भी लेके रखा हुआ है, कृणाल पांड्या और काइल मेयर्स कृणाल पांड्या को अब सब ट्राई कर लेंगे। लास्ट मैच में जब मैंने आपसे बताया था कि भाई डिफरेंशियल पिक होने वाले हैं, अच्छा करने वाले हैं, तब कोई ट्राई नहीं कर रहा था, अब तो सारे लोग लगभग ट्राई कर लेंगे। कृणाल पांड्या भी हमारी टीम में रहेंगे और किसी ऑलराउंडर को मौका नहीं मिल रहा है। शहबाज अहमद के पास मौका भाई बिल्कुल भी नहीं रहता है, कई बार बॉलिंग भी उतनी नहीं मिलती है, बैटिंग का भी ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा नीचे, तो शहबाज अहमद को हम ट्राई नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से बात करें, हर्षल पटेल मेरी टीम में होंगे, रवि बिश्नोई मेरी टीम में होंगे और विली भी मेरी टीम में होने वाले हैं। यहाँ से दोस्तों मैं आ, सिराज के साथ थोड़ा सा नहीं जा रहा हूँ क्योंकि सिराज के चांसेस थोड़े से कम है, टूर्नामेंट बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं जा रहा है, तो सिराज क्या करेंगे आज के मैच में हो सकता है एक आधा विकेट ले जाएं, लेकिन अगर फर्स्ट बॉलिंग आ रही है तो फिर मैं हर्षल पटेल के साथ जाऊँगा क्योंकि पूरे चार ओवर्स डेथ में डालेंगे, वहाँ पे चांसेस है कि एक दो विकेट्स भी निकाल के ले जाए या दो से तीन विकेट भी ले सकते हैं। तो हर्षल पटेल को सेकंड बॉलिंग में, फर्स्ट बॉलिंग में ट्राई करना है, सिराज को सेकंड बॉलिंग में ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा मार्क वुड अवेलेबल होते हैं तो डेफिनेटली चॉइस बन जाएंगे। लास्ट मैच नहीं खेले, आज भी कंफर्म नहीं है खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे। रवि बिश्नोई हमारी टीम में होंगे, साथ ही साथ डेविड विली को भी हम अपनी टीम में रखने वाले हैं। वैन परनेल को ट्राई किया जा सकता है, अगर खेलते हैं तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, अदरवाइज मत करना। क्या टीम होने वाली है, कैप्टन भाई Virat Kohli मेरी टीम के होने वाले हैं। Virat Kohli के एक बार फिर से हाई चांसेस हैं।
आरसीबी का होम ग्राउंड चिन्ना स्वामी में मैच है। विराट का एवरेज आप देख सक देख चुके हो, साथ ही साथ ड्यूप्लेसिस का भी एवरेज आप देख चुके हो। अगर थोड़ा सा सेफ खेलना चाह रहे हो तो विराट और ड्यूप्लेसिस को कर सकते हो। मैं थोड़ा सा डिफरेंट सोच रहा हूँ, इसलिए मैं विराट और राहुल को कैप्टन वाइस कैप्टन करूंगा। केएल राहुल इस IPL में उतना अच्छा अभी तक नहीं किया है। आज के मैच में मुझे लग रहा है KL Rahul at least 50 plus run करने वाले हैं, तो केएल राहुल मेरी टीम के वाइस कैप्टन होंगे। बाकी प्लेयर्स भी आप देख सकते हैं। ऑलराउंडर को अगर सोच रहे हो तो मेयर्स के साथ भी काफ़ी सारे लोग जा रहे हैं, आप भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन मुझे लग रहा है आज भाई मेयर्स थोड़ा सा जल्दी आउट हो जाएंगे। बॉलिंग में भी एक आधा ओवर मिलता है तो वहाँ पे विकेट निकालने के चांसेस थोड़े से कम होते हैं, उतनी अच्छी बॉलिंग नहीं है, बैटिंग जरूर कमाल की है, तो मेयर्स के साथ तो मैं नहीं जाने वाला हूँ। साथ ही साथ ब्रेसवेल भी एक वाइस कैप्टन की ठीक ठाक चॉइस होंगे। इसके अलावा दोस्तों फाइनल टीम आपने देख ही ली है। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे आपको क्या करना है। यहाँ पे आपको कैप्टन वाइस कैप्टन देख लेना है, साथ ही साथ स्क्रीनशॉट ले लेना है। कोई भी अगर चेंजेस होते हैं तो टेलीग्राम पे आपको प्रोवाइड हो जाएंगे, और टेलीग्राम चैनल आपने ऑलरेडी ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं किया है तो ये वाला टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। बार बार इसलिए बोलता हूँ क्योंकि यहीं से तो विनिंग्स होगी भाई। जो टीम मैं वीडियो में प्रोवाइड करूंगा हो सकता है मैं कोई चेंज कर दूं बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग या टॉस के अकॉर्डिंग, तो अपडेटेड टीम आपको टेलीग्राम पे मिलती है, इसलिए टेलीग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ क्या मैंने BalleBaazi ऐप के अंदर टीम बना के रखी है, या अगर आप बाकी ऐप्स में खेलते हैं तो क्या आप टीम बना सकते हैं। यहाँ पे देख रहे हो बैटिंग सेक्शन से विराट को ही कैप्टन किया है। यहाँ पे दोस्तों ब्रेसवेल आपको वाइस कैप्टन देखने को मिल रहा है, लेकिन मैं राहुल के साथ ही जाऊंगा, ये मैं अपडेट नहीं कर पाया हूँ। राहुल ही मेरी टीम के वाइस कैप्टन होंगे किसी भी कंडीशन में। राहुल के चांसेस मुझे आज के मैच में थोड़े से ज़्यादा लग रहे हैं। अगर मार्क वुड अवेलेबल होते हैं तो मार्क वुड को भी ट्राई किया जा सकता है। साथ ही साथ दोस्तों मैं बता देता हूँ यहाँ पे आप बैटिंग फ्रेंडली भी टीम बना सकते हैं, बॉलिंग फ्रेंडली भी टीम बना सकते हैं। सिर्फ पांच प्लेयर लेना है बैटिंग सेक्शन से, वही पांच अगर कमाल कर दे तो आप एक तरफा विन कर जाओगे। बॉलिंग सेक्शन में भी वही करना है। यहाँ पे दोस्तों बता देता हूँ प्रेडिक्टर के बारे में, प्रेडिक्टर को कैसे खेलना है। ये वाला क्वेश्चन आप देख रहे हैं, यहाँ पे बैंगलोर क्या टी ट्वेंटी मैच जीत जाएगी। अगर आपको यस लग रहा है तो यस पे सिंपली टैप करो, यस पे ओके करोगे तो ऐसा कुछ इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। मैचेस चेक कर लेना है कितने मैचेस है 5.50 की बिड पे, और यहाँ पे अपनी क्वांटिटी इंक्रीज कर लेना है। क्वांटिटी एटलीस्ट 100 रखना है। अगर थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हो तो 500 या 1000 भी रख सकते हो। यहाँ पे दोस्तों अगर मैं 500 क्वांटिटी रख रहा हूँ तो मेरा इन्वेस्टमेंट इतना हो रहा है और मेरा प्रॉफिट इतना हो जा रहा है। 11 प्लेयर चूज नहीं करने हैं, सिर्फ हाँ और ना में जवाब बस इतना दिया है कि बेंगलोर मैच जीत जाएगी। ना ही 11 प्लेयर चूज किए, ना ही कैप्टन वाइस कैप्टन बताया, कुछ नहीं बताया, कोई भी चक्कर नहीं। बस अगर आपको लग रहा है लखनऊ से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अगर आरसीबी है तो आरसीबी भाई जीत रही है तो भाई बिड को आप कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आपको लास्ट में ये लगे, क्या लगे कि भाई आरसीबी नहीं जीत पा रही, आरसीबी मैच हार रही है, तो आप उसको एक्सचेंज भी कर सकते हैं, नो की बिड खरीद सकते हो। फिर नो की बिड खरीद लोगे तो आपका जो लॉस होगा वो बहुत ही कम होगा, लॉस के चांसेस बिल्कुल नहीं है, प्रॉफिट ही प्रॉफिट है। साथ ही साथ मैं भी आपको टेलीग्राम पे इसका आंसर दे दूंगा क्या आंसर के साथ मैं जा रहा हूँ। फिलहाल तो मैं बैंगलोर के साथ ही जाऊँगा, चिन्ना स्वामी में मैच है। बैंगलोर अगर चेसिंग कर रही है तो बैंगलोर को फिर कोई नहीं हरा सकता, बैंगलोर के पास तगड़े बैट्समैन है। अगर फर्स्ट बैटिंग बैंगलोर करती है तो फिर थोड़ा सा सोचा जा सकता है, क्योंकि लखनऊ भी काफ़ी अच्छी टीम है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको खेलना है प्रेडिक्टर, और प्रेडिक्टर पे अच्छा खासा पैसा कमाना है तो प्रेडिक्टर अगर ट्राई करना है तो BalleBaazi की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दी है, टेलीग्राम पे भी आपको BalleBaazi की लिंक देखने को मिलेगी। तो भाई मैच में मिलते हैं और टॉस के बाद आपको अपडेटेड टीम भी मिल जाए।